दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर आपको निश्चित के विलोम शब्द के बारे में हम जानकारी देने वाले हैं। आपको बता देते हैं कि इस वीडियो के अंदर आपको इसके बारे में काफ़ी अधिक अच्छी जानकारी मिलेगी। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप निश्चित के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों, जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम निश्चित के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि हिंदी व्याकरण के अनुसार निश्चित का विलोम शब्द अनिश्चित होता है, यानी दोस्तों निश्चित का विलोम शब्द अनिश्चित होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि निश्चित का विलोम शब्द अनिश्चित होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको निश्चित और अनिश्चित के अर्थ के बारे में पता होना चाहिए। तो आइए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि निश्चित का अर्थ क्या होता है। दोस्तों निश्चित का हिंदी में अर्थ होता है निश्चय किया गया, यानी वह जिसे निश्चय कर दिया गया हो वह निश्चित है। और वहीं पर अगर हम अनिश्चित के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों अनिश्चित का हिंदी में अर्थ होता है संदिग्ध, या फिर जिसका निश्चय न हुआ हो या न हो उसे अनिश्चित कहते हैं, यानी जिसका निश्चय न हुआ हो या फिर वह संदिग्ध हो तो उसे अनिश्चित कहा जाता है। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब समझा कि निश्चित का अर्थ क्या है और अनिश्चित का अर्थ क्या है, तो आप अभी यह और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि निश्चित का विलोम शब्द क्या होता है। तो आइए दोस्तों अपने एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं और आपको फिर से बताते हैं कि हिंदी व्याकरण के अनुसार निश्चित का विलोम शब्द अनिश्चित होता है, यानी दोस्तों निश्चित का विलोम शब्द अनिश्चित होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि निश्चित का विलोम शब्द अनिश्चित होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, यानी दोस्तों आपको निश्चित का विलोम शब्द वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।